नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे HP police constable written exam 2022 के पॉइंट ऑफ व्यू से previous year questions HP police constable written exam जो हुए थे 2012 में, 2015 में और 2016 में जो एग्ज़ाम हुआ था एचपी पुलिस कांस्टेबल का, उसमें जो हिंदी लैंग्वेज और ग्रामर के क्वेश्चन पूछे गए थे, आज हम उनको डिस्कस करेंगे। तो आज का सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो आप वीडियो पे अंत तक बने रहिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, इसमें बोलेगा कि आंखें चार होने का मतलब क्या होता है। तो आंखें चार होने का मतलब प्यार होना होता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। फ्रेंड्स, ये हम एचपी पुलिस कांस्टेबल 2012 का, 2015 का और 2016 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें हिंदी लैंग्वेज के जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनको आज हम डिस्कस कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, इसमें बोला गया कि सही उत्तर बताएं। तो प्रशंसा का सही रूप क्या होगा, शुद्ध वर्तनी क्या होगी, ये आपकी ऑप्शन नंबर सी होगा, ये प्रशंसा का शुद्ध रूप है। अगला प्रश्न है, इसमें बोला गया कि अधजल गगरी डैश जाए। तो अधजल गगरी क्या होगा, ये होगा अधजल गगरी छलकत जाए। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, जो कट, जो कठिनता से प्राप्त होने वाला हो उसे क्या कहते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कठिनता से प्राप्त होने वाले को दुर्लभ कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, जिसकी इच्छाएं बहुत ऊंची हो उस वो क्या कहलाता है। तो जिसकी इच्छाएं बहुत ऊंची हो उसे महत्वाकांक्षी कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला है, कभी नष्ट न होने वाला। तो कभी नष्ट न होने वाले को क्या कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 का जो करेक्ट आंसर है उस वो है आपका ऑप्शन नंबर बी है, शाश्वत कहते हैं, जो कभी नष्ट ना हो। अगला है, जिसका उत्साह नष्ट हो गया हो वो क्या कहलाता है। तो जिसका उत्साह नष्ट हो गया हो उसे कहते हैं हतोत्साहित। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, हतोत्साहित, जिसका उत्साह नष्ट हो गया हो। अगला प्रश्न है, इसमें बोला गया है कि संधि विच्छेद करना हमने, सीमा सीमांत का जो संधि विच्छेद क्या होगा, ये होगा आपका सीमा प्लस अंत। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला है, संधि विच्छेद करें वार्तालाप का जो संधि विच्छेद क्या होगा। तो वार्तालाप का संधि विच्छेद होगा आपका वार्ता प्लस आलाप। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, शक्ति के अनुसार। तो शक्ति के अनुसार क्या कहलाते हैं, शक्ति के अनुसार यानी कि यथाशक्ति। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला है, जड़ का विलोम शब्द क्या होगा। तो जड़ का विलोम शब्द क्या होगा, क्वेश्चन नंबर 26 का जो करेक्ट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर बी है, चेतन जो है वो आपका जड़ का विलोम शब्द है। अगला है, इनमें से अलग शब्द कौन है। तो हमने अलग शब्द का चयन करना है। तो नीरज जो है वो इसमें ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी रवि, सूर्य और भानु जो है ये तीनों सूर्य के पर्यायवाची शब्द हैं, सूरज के, और नीरज जो है ये, ये एक अलग शब्द है। अगला है, साधु का स्त्रीलिंग क्या होगा। तो साधु का स्त्रीलिंग आपका साध्वी होगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
अगला प्रश्न है, मुंह में राम बगल में छुरी का मतलब क्या होता है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मुंह में राम बगल में छुरी का मतलब होता है व्यवहारिक दिखावा अच्छा पर धोखेबाज। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो फ्रेंड्स, इन क्वेश्चन के आपने शॉर्ट नोट्स जरूर बना लेने हैं क्योंकि ये रिवीजन के टाइम आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे और ये क्वेश्चन रिपीट भी हो सकते हैं क्योंकि हमने पहले भी देखा कि जो अभी एग्ज़ाम हुआ था सत्ताईस मार्च 2022 को, उसमें 2016 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें से हिंदी लैंग्वेज के छः से सात क्वेश्चन रिपीट हुए थे। तो ये क्वेश्चन भी आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अब जो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं ये 2016 के एग्ज़ाम में पूछे गए थे हिंदी लैंग्वेज के। तो पहला प्रश्न था, तुम्हें किस किसने डांटा, वाक्य में रेखांकित सर्वनाम है। तो किसने रेखांकित शब्द है, तो इस वाक्य में रेखांकित सर्वनाम है, तो तुम्हें किसने डांटा, ये होगा आपका प्रश्नवाचक सर्वनाम। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, इसमें बोला गया कि मेरी कमीज में ढाई मीटर कपड़ा लगता है, वाक्य में विशेषण है। तो मेरी कमीज में ढाई मीटर कपड़ा लगता है, इस वाक्य में विशेषण क्या है? ढाई मीटर जो है वो आपका विशेषण है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, बालकों ने अखबार पढ़ा और डैश ने पत्रिका, रेखांकित शब्द के विपरीत लिंग वाले शब्द से वाक्य पूरा कीजिए। तो क्या आएगा? बाल बालकों ने अखबार पढ़ा और बालिकाओं ने पत्रिका। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें बोला गया कि कृष्ण ने कंस को मारा, वाक्य के रेखांकित अंश का कारक है। तो कृष्ण रेखांकित अंश है, इसका कारक क्या होगा? तो कृष्ण ने कंस को मारा, ये होगा आपका कर्ता। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, इसमें बोला गया कि देश की सरहदों पर डटे सुरक्षाकर्मी कफन सिर पर बांध कर लड़ते हैं। तो वाक्य में रेखांकित अंश का अर्थ क्या है? तो कफन सिर पर बांध कर रेखांकित अंश है, इसका अर्थ क्या होता है? ये होता है मरने को तैयार रहना। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, विद्यालय का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो विद्यालय का सही संधि विच्छेद होगा आपका विद्या प्लस शाल्य। आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि विद्यालय में कौन सी संधि है। अगला है, बे शहर को जाया करता है, वाक्य में डैश क्रिया है। तो बे शहर को जाया करता है, वाक्य में कौन सी क्रिया है? ये आपकी संयुक्त क्रिया है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला है, रात को अचानक आंगन में डक डक की आवाज़ सुनकर डैश, तो इसमें क्या आएगा? रात को अचानक आंगन में ढक ढक की आवाज़ सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है, इसमें बोला गया कि ये फ्रेंड्स ये जो क्वेश्चन हैं वो आपके 2015 के एग्जाम में पूछे गए थे, हिंदी सॉरी ये 2016 के एग्जाम में पूछे गए थे। ये वाले जो क्वेश्चन अब हम डिस्कस कर रहे हैं HP police constable written exam 2016 में पूछे गए थे हिंदी के। उत्कर्ष का विलोम शब्द क्या होगा? तो उत्कर्ष का विलोम शब्द होता है आपका अपकर्ष होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला है, आहार शब्द का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? तो आहार शब्द का विपरीतार्थक शब्द आपका निराहार होगा। उसी तरह अधजल गगरी छलकत जाए मुहावरे लोकोक्ति का अर्थ क्या होता है? तो अधजल गगरी छलकत जाए का मतलब होता है छोटे आदमी अधिक दिखावा करते हैं।
अगला प्रश्न है, इसमें बोला गया कि मीठा मिठाई मिठास मिष्ठान में भाववाचक संज्ञा कौन सी है? तो इसमें से मिठास जो है वो आपकी भाववाचक संज्ञा है। मिठास जो है वो आपकी भाववाचक संज्ञा है। अगला है, बिल्ली के भागो छीका टूटा का अर्थ क्या होता है? तो बिल्ली के भागो छीका टूटा का अर्थ होता है अचानक लाभ होना। क्या होता है? अचानक लाभ होना। अगला है, आकृष्ट का शुद्ध संधि विच्छेद क्या होगा? तो आकृष्ट का शुद्ध संधि विच्छेद क्या होगा? ये होगा आपका आ प्लस कृष्ट होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आकृष्ट का शुद्ध संधि विच्छेद होगा आ प्लस कृष्ट। अगला है, वह का बहुवचन क्या होगा? ये काफ़ी रिपीट होता है, काफ़ी बार पूछा जाता है। तो वह का जो बहुवचन होगा वह आपका वे होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेक्षक का शुद्ध संधि विच्छेद क्या होगा? तो प्रेक्षक का शुद्ध संधि विच्छेद होगा आपका परि प्लस ईक्षक। क्या होगा? परि प्लस ईक्षक। अगला प्रश्न है, निरीक्षण का हमने शुद्ध वर्तनी चयन करनी है, तो निरीक्षण की जो शुद्ध वर्तनी होगी वो होगी आपकी ऑप्शन नंबर ए जो था निरीक्षण, ये आपका शुद्ध वर्तनी होगी निरीक्षण की। अगला है, माली खत्री चौधरी धनवती में से स्त्रीलिंग है, तो इन चार ऑप्शन में स्त्रीलिंग कौन है? धनवती जो है वो आपकी स्त्रीलिंग है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला है, प्रलय का विलोम शब्द क्या होगा? तो प्रलय का विलोम शब्द क्या होता है? सृष्टि जो है वो आपका प्रलय का विलोम शब्द होता है। क्या होता है? प्रलय का विलोम शब्द सृष्टि होता है। अगला है, चपला चंचला तड़ित ज्योत्सना में से कौन सा शब्द बिजली का पर्यायवाची नहीं है? तो बिजली का पर्यायवाची नहीं है चपला चंचला तड़ित ज्योत्सना में बिजली का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ज्योत्सना जो है, ज्योत्सना जो है वो आपका बिजली का पर्यायवाची शब्द नहीं है। बाकी चपला चंचला और तड़ित जो हैं वो आपके ज्योत्सना के पर्यायवाची शब्द हैं। अगला प्रश्न है, कैवल्य के समानार्थी शब्द का चयन कीजिए। तो कैवल्य के समानार्थी शब्द का क्या होगा? ये होगा आपका केवल। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है, मिलन का विलोम शब्द क्या होगा? तो मिलन का विलोम शब्द होता है विरह। क्या होता है? विरह जो है वो आपका मिलन का विलोम शब्द होता है। अगला है, सारी फसल वाक्यांश में कौन सा विशेषण प्रयुक्त हुआ है? तो सारी फसल वाक्यांश में परिमाणवाचक विशेषण प्रयुक्त हुआ है। कौन सा? परिमाणवाचक। सारी फसल वाक्यांश में परिमाणवाचक विशेषण प्रयुक्त हुआ है। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, कुंजर का पर्यायवाची क्या होगा? तो कुंजर का पर्यायवाची गज जो होता है वो आपका कुंजर का पर्यायवाची शब्द होता है। तो क्या होता है? कुंजर का पर्यायवाची शब्द गज होता है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आज हमने HP Police Constable Written Exam 2012, 2015 और 2016 के एग्ज़ाम में जो हिंदी लैंग्वेज और ग्रामर के क्वेश्चन पूछे गए थे उनके क्वेश्चन को आज हमने सॉल्व किया, जो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें। तो थैंक यू फ्रेंड्स।